नमस्कार दर्शकों, आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। सूर्य गोचर परिवर्तन कर रहे हैं। वृषभ राशि या वृषभ लगन पे क्या प्रभाव पड़ेगा इसे हम देखेंगे, समझेंगे और जानेंगे। बाकी आपके कुंडली में जो भी है देखेंगे। वृषभ राशि वृषभ लगन, चलिए देखते हैं, छोड़िएगा मत एक भी बात, जो बताऊंगा वो होकर ही रहने वाला है। चलिए पहले देख लें सितंबर अगस्त के महीने में सूर्य का हालचाल क्या रहा। अगस्त से लेकर अभी तक के बीच में सूर्य क्या हालचाल किए, सूर्यदेव ने क्या क्या किया, क्या क्या नहीं किया, क्या क्या हुआ, वो समझ ले, तब तो आगे का समझेंगे ना कि क्या हो सकता है। अभी तक सूर्यदेव जो है वो सिंह राशि मजबूत स्थिति में थे। सूर्यदेव मजबूत स्थिति में अभी तक थे और इस चौथे घर के ही स्वामी बने। तो वृषभ राशि वाले आप देखिएगा 17 अगस्त से लेकर 17 सितंबर एक महीने के बीच में, पहले के समय में बहुत से लोग वृषभ राशि के जो बहुत दिक्कत में थे, परेशानियां में थे, जो बहुत सारे लोग, वो देखेंगे कि उनको कहीं ना कहीं कुछ अच्छा न्यूज़ मिला होगा। कमेंट करके बताइएगा। देखिए सब सबकी बात नहीं कर रहा हूँ वृषभ राशि का, कुछ लोगों को अच्छा न्यूज़, अच्छा संकेत, कुछ हद तक मानसिक तनाव कम हुआ होगा, कुछ हद तक देखा जाए तो उनके मन मानो मतलब मन से रिलेटेड कुछ अच्छा, मन मुताबिक चीज़ें कुछ अच्छा उनके साथ हुआ होगा। अब बात करते हैं, देखिए अब आपके खुद के कुंडली में कैसे सूर्य है उस पर डिपेंड करता है, उसके बारे में हम आखिरी में बात करेंगे। तो मिला जुला के समझ लीजिए कि आपको ये कंडीशन यहाँ पे बन रहा है और सूर्य जो है कुछ ना कुछ किए होंगे। कमेंट करके बताइए क्या आपके साथ हुआ। लेकिन घर, मकान, भूमि, प्रॉपर्टी, इन सबसे ज़्यादा संकेत अच्छा दिखाई दे रहा है। अब देखिए, अब मंगल भी कहीं ना कहीं, चूँकि अब देखिए अब सूर्य मंगल तो इसी में है, ठीक, तो 17 सितंबर से सूर्य यहाँ पे आ जाएंगे जो कि अक्टूबर तक रहने वाले, 3 अक्टूबर तक। तो मंगल 8 वृश्चिक राशि के स्वामी बन गए मंगल, और मेष राशि के स्वामी मंगल बन गए। तो अभी तक जो भी सूर्य आपको घर, मकान, भूमि, प्रॉपर्टी जिससे भी संबंधित अच्छा रिजल्ट आपको दे रहे थे, अब वो कहीं ना कहीं तीन अक्टूबर, एक अक्टूबर, तीन अक्टूबर के बाद से, मतलब सत्रह सितम सत्रह सितंबर से वो चले जाएंगे पंचम घर में। और पंचम घर ठीक है, मंगल भी मंगल भी बैठे हैं और सूर्य भी बैठे हैं, दो दो ज्वलनशील ग्रह पंचम घर में आके बैठ गए हैं।
तो एक यहाँ पे मंगल बैठ गया और एक सूर्य हो गया, तो जिस वजह से मंगल को मजबूती मिल गया, थोड़ा सा मजबूती मंगल को मिला, तो सप्तम घर को मजबूती मिल जाएगा और बारहवें घर को। तो मतलब क्या, अभी अच्छा न्यूज़ चल रहा था, अच्छा सब चल रहा था, लेकिन जैसे ये आ गए सत्रह सितंबर के बाद से, तो आप देखोगे सत्रह सितंबर से लेके कहीं ना कहीं आपको एक अंदर से गुस्सा आएगा, आपका किसी से लड़ाई हो सकता है, आपका वाद विवाद हो सकता है, कुछ शरीर में बहुत एनर्जी आ जाएगा। आप देखोगे अचानक से कुछ गर्मी की वजह से शरीर में कुछ बीमारी पकड़ सकता है, जो गर्मी से बीमारी होती है, थोड़ा फुंसी सब निकलना, मतलब गर्मी बहुत ज़बरदस्त तरीके से आपके अंदर आएगा, गुस्सा एग्रेशन आपका बहुत ज़्यादा बढ़ेगा, इरिटेशन का लेवल अब आपका बढ़ जाएगा। मंगल को मजबूत किए तो कहीं ना कहीं वैवाहिक लाइफ, लव रिलेशनशिप, इसमें अच्छा होने का संकेत है। जिन लोगों का दिक्कत चल रहा था, जिन लोगों का शादी नहीं हो पा रहा था, जिन लोगों की ऐसी दिक्कतें हो रही थी, शादी को लेकर, लव लाइफ को लेकर अच्छे संकेत यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। और बारहवें घर को भी मजबूत किया गया। बारहवें घर का मजबूत मतलब कि अभी तक मान लीजिए कि आपका आ, आ, जैसे कि मान लीजिए आपका किसी किसी से बन नहीं रहा है, कहीं आप जॉब कर रहे हैं वहाँ सीनियर से आपका नहीं बन रहा था, लेकिन सूर्य के आने की वजह से मंगल को मजबूती मिला। तो अगर आपका किसी सीनियर से नहीं बन रहा था, किसी से नहीं बन पा रहा था, कुछ संबंध आपका नहीं बढ़ पा रहा था, तो वो अब मंगल के साथ आने से आपका संबंध बनेगा। सीन जहाँ काम कर रहे हैं वहाँ सीनियर से आपका बात बनेगा और हो सकता है कि उससे आपको कुछ लाभ मिले, उससे हो सकता है कि आपका प्रमोशन बढ़ जाए। और चूंकि ये बारहवें घर का संबंध है, तो बारहवें घर का मतलब अगर आप कुछ शत्रु अगर आपको परेशान कर रहे थे ना, तो अब आपको शत्रु परेशान नहीं करेंगे, वो शत्रु अब पीछे जाने वाले हैं, शत्रु अब आपको छोड़ देंगे, शत्रु आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं करने वाले हैं, क्योंकि अब यही घर मजबूत हो रहा है। तो शत्रु परेशान नहीं करेंगे, कोर्ट कचहरी से आप जीत जीत पर जाओगे, कोई बात विवाद आपका रहेगा नहीं। अगर अगर आप किसी गंभीर बीमारी से जूझ रहे हैं, बीमारी आपका पकड़ा है, तो बीमारी से आप बाहर निकल के चले आओगे। तो जो लोग बीमार, तो आप लोग कमेंट करिएगा कि देखिए वैसे तो मंगल का स्थिति ठीक है, मंगल बुरे नहीं है, तो मंगल अभी तक बुरा नहीं किया, लेकिन ये ओवर भी यही है कि अगस्त के महीने में अच्छा कुछ चल रहा था, जैसे सूर्य ने साथ छोड़ा, मंगल का साथ मिला, अभी भी अच्छा जाएगा। अब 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 जो अच्छा होगा वो किस रूप में अच्छा होगा? वो लव लाइफ में अच्छा होगा, मैरिड लाइफ में लेके अच्छा होगा, संबंधों में अच्छा होगा, घर मकान गाड़ी प्रॉपर्टी को लेके चीज़ें आपकी संकेत अच्छी होंगी। और कुछ शत्रु अगर आपको परेशान कर रहे थे, किसी संबंध नहीं बन पा रहा था, प्रमोशन नहीं हो रहा, सीनियर से आपका बन नहीं पा रहा था, कंपनी में आपको वैल्यू नहीं मिल पा रहा था, वो सब वो सब अब आपका अच्छा होगा और आपका काम बनेगा। लेकिन तीन अक्टूबर तक ये सब जो भी होने वाला है वो तीन अक्टूबर तक ही होगा, क्योंकि उसके बाद फिर ये जो मंगल है वो आ जाएंगे, इसमें आ जाएंगे, तो फिर सूर्य को थोड़ा ताकत कम मिलेगा। तो तीन अक्टूबर तक जो होना होगा ये तीन अक्टूबर तक हो जाएगा, उसके बाद थोड़े से चांसेस कम है। अब सबके साथ होगा नहीं, एवरेज सबके साथ होगा, लेकिन किन के साथ ज़्यादा चांसेस है वो देख लेते हैं। एक नंबर, जब आप कुंडली खोलेंगे, कुंडली में सूर्य देख लीजिएगा कौन से नंबर में बैठे हैं। एक नंबर, दो नंबर, सात नंबर, आठ नंबर या दस नंबर में अगर आपके सूर्य बैठे होंगे आपके खुद के कुंडली में, तो ज़रूर आपके साथ अच्छा होगा, ज़रूर अच्छा होगा। और अगर नहीं बैठे होंगे तो भी अच्छा होगा। अब आपकी कुंडली में कौन से ग्रह कहाँ बैठे हैं, कुंडली में सूर्य कैसे हैं, मंगल कैसे अच्छे होंगे अच्छा रिजल्ट आएगा, मंगल अच्छे होंगे अच्छा रिजल्ट आएगा, सूर्य मंगल अच्छे नहीं होंगे तो निगेटिव, तो जैसा ग्रह वैसा आपको फल मिलेगा। अब आपके कुंडली में क्या है जानने के लिए दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप करके आप मेरे से बात, कुछ चार्जेज हैं, चार्जेस पे करके समय लेके आप ऐसे बात कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर जरूर करेगा। जय हिंद, जय भारत।